खट्टर साहब, जब मैंने अपना ये इंट्रोडक्शन पढ़ा और मैं जब सोच रही थी लोगों के परसेप्शन के बारे में, मोदी जी तारीफ करते हैं, बड़ी जनसभा होती है, ज़बरदस्त तालियां बजती हैं, खट्टर साहब को लेकर इतनी तारीफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं, मैं कोट अनकोट उन्हें पढ़ देती हूँ। जब दरी पर सोने का ज़माना था तब से साथ हैं। उस समय इनके पास एक मोटरसाइकिल हुआ करती थी, मतलब मोदी जी कह रहे हैं उस समय खट्टर साहब के पास एक मोटरसाइकिल हुआ करती थी, हम लोग उसी पर सवार होकर हरियाणा भ्रमण करते थे। आप मोटरसाइकिल चलाते थे और मैं पीछे बैठा करता था, रोहतक से लेकर गुरुग्राम तक चले जाते थे, गुड़गांव हुआ करता था उस वक्त। इतनी तारीफ और फिर कुर्सी चली गई।
मीनाक्षी, आप, मीनाक्षी जी, आपने ये गुड़गांव के एक जनसभा में 11 तारीख की सभा हो रही थी तो उसकी चर्चा आपने की है, <clears throat> लेकिन ये चर्चा अधूरी है। उस चर्चा को अगर किसी ने सुना हो या आज भी रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, उन्होंने ये सब बातें कही जो आपने बताई हैं <clears throat> कि हमारे बड़े अच्छे संबंध रहे और हम मोटरसाइकिल पर इकट्ठे चले, दरी का ज़माना था उस समय से हम इकट्ठे काम भी करते थे। और उन्होंने साथ में बाद में ये कहा कि आज भी हम इकट्ठे हैं और आपका भविष्य भी हमारे साथ है। अब ये जो आखिरी पंक्ति आपका भविष्य भी हमारे साथ है, मुझे नहीं ध्यान में आ रहा कि कोई और समझा होगा, लेकिन मैं समझ रहा था। क्यों समझ रहा था कि उस जब मंच पर बैठे थे तो मोदी जी भाषण दे रहे थे, मैं बैठा था और मेरे साथ हमारे प्रदेश के उस समय के भाजपा के अध्यक्ष श्री नायब सिंह सैनी वो साथ बैठे थे। तो उन्होंने कहा कि आप हमारा आपका भविष्य भी हमारे साथ है, यानी भविष्य क्या था, कौन था, वो उन्होंने जो कहा मुझे मालूम था कि अगले मुख्यमंत्री हमारे नायब सिंह सैनी हैं, वो साथ बैठे हैं, इसका संकेत उसी समय दे दिया था उन्होंने। ऐसा नहीं है कि उन्होंने उस प्रशंसा में कोई आधी बात रखी थी, बाकी बताई नहीं थी, बाकी बात हो गई थी। और ये विषय चूंकि बहुत पब्लिक के साथ मैंने शेयर नहीं किया, आज शेयर कर रहा हूं मैं। मुख्यमंत्री कैसे बने, क्या बने, आपने बता दिया। आठ साल, लगभग साढ़े आठ साल जब हो गए और आ, मुझे भी लगता है कि जो हमने काम किया जनता हित में ठीक किया। मैंने मोदी जी को उस समय कहा कि देखिए, हर व्यक्ति चाहे वो अपने परिवार का व्यवसाय करता हो, चाहे और कोई काम करता हो, वो अपने सामने ही जब परिवार के किसी उत्तराधिकारी को काम सौंप देता है, उस जैसा खुशनसीब आदमी नहीं हो सकता। अच्छा होगा कि अब समय काफ़ी हो गया, आठ साल, अगर किसी नए व्यक्ति का जिसका कोई चयन करना है, आज की टीम में कोई मिलता हो तो अच्छा उसका मेरा उत्तराधिकारी आप तय कर देंगे, मुझे बहुत खुशी होगी। और ये अब नहीं, एक साल सवा साल पहले की बात है।
ये बात आपने कब कही थी मोदी जी को?
ये लगभग, हाँ, ये बात है जुलाई 2022 की।
आप और मोदी जी की बात हो रही थी।
यानी लगभग डेढ़ साल से भी ऊपर हो गया। और ये बात मैंने अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को भी उस समय बताई थी, नड्डा जी को भी। अब उन्होंने सुन ली, सुनने के बाद कहा ठीक है आपने कहा है तो विचार करेंगे, लेकिन आपको बने रहना चाहिए मुख्यमंत्री, आप इस चिंता छोड़ दो। मैंने कहने के बाद अपना विचार जो बताना था बताया, और बाद में लगभग दो महीने पहले मोदी जी ने मुझे कहा कि आपने जो कुछ कहा था उस पर स्टैंड करते हैं ना, मैं बहुत खुश हूँ इस नाते से कि अब कोई ना कोई विकल्प आना चाहिए।
लेकिन आपने ऐसा क्यों कहा था? अच्छी भली सरकार चल रही थी, बहुत बढ़िया कामकाज हो रहा था, पब्लिक परसेप्शन में भी कहीं कोई कमी नहीं थी।
नहीं लेकिन नहीं लेकिन मुझे ये शंका नहीं है कि अब अच्छी नहीं चलेगी, अच्छी चल रही थी, आगे भी अच्छी चलेगी।
<laughs> तो फिर क्यों कही आपने ये बात?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार नेतृत्व कोई भी हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकारें हैं वो किसी, किसी सिद्धांतिक पक्ष को लेकर चलती हैं, कोई जीवन मूल्यों को लेकर के चलते हैं, कोई अपने विम्स के आधार पर नहीं चलते कि मुख्यमंत्री आएगा तो अपनी मर्जी से कुछ भी करेगा। हमने एक साथ काम किया तो बहुत कुछ हम एक दूसरे से सीखे हैं। मैंने नरेंद्र मोदी जी से बहुत कुछ सीखा, क्योंकि हमारे बहुत पुराने संबंध है। फॉर्मल संबंध तो मेरा 1990 में आ गया था, लेकिन हम लगातार उन्नीस सौ छियानवे से लगातार पाँच साल तो एक शहर में ही हेडक्वार्टर था हमारा। मेरा भी पंचकुला हेडक्वार्टर था, उनका भी पंचकुला हेडक्वार्टर था। उनके पास पाँच स्टेट्स नॉर्थ की थी, मेरे पास केवल हरियाणा थी। मेरे एक प्रकार से सीधे बॉस थे वो। और उसी समय उन्नीस सौ छियानवे से ही नायब सिंह सैनी ये भी मेरे साथ काम करते थे। हम लोग जब रोहतक में पहले काम करते थे, फिर बाद में पंचकुला काम करने लगे और लगातार हम काम करते रहे। 2014 में इकट्ठे हमने इलेक्शन लड़ा, उन्होंने भी विधानसभा लड़ी, मैंने भी विधानसभा लड़ी, मैं मुख्यमंत्री बना, वो मेरी कैबिनेट में मिनिस्टर थे। और उसके बाद उनका चयन हो गया लोकसभा चुनाव के लिए, बाद में उनका यानी चयन हो गया भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के नाते, और बाद में उनको मुख्यमंत्री बनाया है। तो हमारे बड़े पुराने साथी, हम एक दूसरे को बहुत अच्छे प्रकार से समझते हैं, एक दूसरे के कामों को सीख करके हम आगे बढ़ते हैं। तो एक परंपरा है, ये हमारे घर में कांग्रेस की तरह नहीं है कि कांग्रेस को किसी को कुर्सी मिल जाए और मिलने के बाद वो ऐसा पकड़ के बैठता है जैसे चिपक गया हो, फेविकोल लग गया हो, कील से ठोक दिया हो। कभी कुर्सी छोड़ने की बात आए तो कभी तैयार नहीं होते। अगर धक्के मार करके बाहर निकाल भी दिया जाए तो उसके ऊपर बैठेगा कौन? वो फिर दर्जनों लोग होते हैं उस कुर्सी को पकड़ के खींचने की, एक टांग इधर खींचेंगे इधर खींचेंगे, कुर्सी तोड़ देंगे, स्वीकार नहीं करेंगे किसी को देने के लिए। ये भारतीय जनता पार्टी है, समर्पण भाव से देश के प्रति एक समर्पण का भाव हम काम करते हैं, कुर्सी के मोह के लिए काम नहीं करते हैं।